हाँ दस्तों आप लोगों का एक बार फिर से मैं स्वागत करता है अपने इस यूटूब चनल सिविल इंजिनियर सवताज में जिसमें आप लोग लेंड सर्वेयर यानि आमीन सीख रहे हैं फिल्ड में किस तरह से काम किया जाए तो मैंने आप लोगों को पार्ट वन में गु गुनिया क्या है गुनिया दो इंच लंबी आदा इंच चोड़ी हाथी दात कचकड़ा पीतल की बनी होती है गुनिया सोलो इंच बराबर एक मायल की पेमाने पर जरीब के बराबर होती है ठीक है गुनिया के मैद भाग में एक रेखा होती है जो गुनिया के दो भागों मे बाठता है ठीक है गुनिया के दो भागों में बाठता है इसके दुवारा नक्से पर समकुन बनता है इसमें ठीक है इससे दस जरीब की मापी की जाती है इस परकार गुनिया दस भागों में बटा होता है परतेक भाग एक एक जरीप का होता है अर्थात 100 कड़ी का होता है एक भाग में 5 खंड होते हैं जो 20-20 कड़ी के होते हैं दूसरी तरफ 10 भाग में बटा होता है जो 10-10 कड़ी के होते हैं इसका उप्योग भू मापन में आमीन तथा अभ्यानता करते हैं ठीक है ये समझ लेजिए और इसके जो यह गुणिया है इस गुणिया को मैं आगे आपको बताने की कोशिस करता हूँ जहां से आप लोग कल वीडियो देखे थे जो लास्ट वीडियो आप लोगों ने गुणिया के बारे में देखा था पाट वान वह यह पाट टू है और पाट टू पाट वान अगर आप है 终uciones जगा क्या है इंचेयो यहां से यहां तक 1-4 यहां तक यहां तक एक इंची यानि दो इंचका यह गुणिया है ठीक है और आदा इंच छोड़ा है हम लोग यह रहत तक सीखें है अब देखते सै कितना पार्ट है के पार्ट इसमें क्या गया जीरो से यहां से देखते एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ नो दस यानि यहां पर दस पार्ट क्या गया यह दस खंड क्या गया है ठीक है तो इसको हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं यानि यह जो है यह सारा कड़ी में है उपर बाला जो आप लोग देख रहें यह भी कड़ी में है और नीचे बाला है यह भी कड़ी में है ठीक है यहां पर देख सकते हैं यहां पर अगर यहां दस खंड है और हर एक खंड में पांच पांच लाइन का यह खंड क्या गया है ठ 10 खन्ड में 55 लाइन है तो कितना हो गया पचास लाइन हो गया ठीकIST तो फालत इसको आप 50-0 गुंई भी वो सकते हैं अभी नहीं समझ मार आ रहा होगा तो मैं आपको समझाने की कोशि़ करता हूं तुछ लिए देखते हैं यहां पर देखिए ठिके जो मैं दिखा रहा हूं यहां 0 है ठिके एक दो तीन च्छार पाँच छेस्थ, आठ नो दस ठीके दस खंड है और अहरे खंड में 5-5 लाइन है तो 10 गुना 5 कितना हो गया पचास हमेरा यहां पर खंड है ठीके 50 गुणया भी किया-कष बना होता है 16 ब्रबर एक माइल का सड़ है टो एक माल ब्रबर कितना असी जरीव A तो एक इंच बराबर कितना होगा तो एक इंच बराबर कितना होगा तो यहां से यहां तक की जो लंबाई है दो इंच का है कितना इंच का है दो इंच का और यहां से यहां तक की लंबाई एक इंच है यहां से यहां एक इंच है ठीक है टोटल लंबाई हमारा दो इंच है और टोटल लंबाई यह गुनिया दो इंच का है आदा इंच चोड़ा है तो एक यहां बीच से हम लोग देखेंगे तो यहां स एक जरीब, अगर आप को जरीब के बारे में बता नहीं है, तो आप हमारे फ्रेलिस्ट में ज़ा और जरीब के बारे में भी देख सकते हैं, ठीके, यहां पर उसको गड़ी हो गया मतलब कितना गड़ी एक जरीब में होसे में स्वह कड़ी होती है ठीक है फांचो बॉना एक सो गड़ी यानि 1 इंच में पांशु करी सकते हैं व pénष एक लाएं या पिर एक पार्ट को किस्या देखते हैं एक पाट या फिर एक लाइन मेरा कितना कड़ी का होगा तो पांच सो बटा पचास करते हैं तो यह जिरो जिरो कड़ी है पांच दस यानि दस कड़ी एक लाइन मेरा जो यह एक लाइन आपको दीख रहा है ना यह दस कड़ी का हो गया कितना कड़ी का दस कड़ी का हो गया एक लाइन मेरा एक लाइन जो 10 कड़ी को हो गया आप इधार से पway पकट सकते यंश्वर इदार से इसको जिरुल मानें तब यहां पर 10 कड़ी को हो गया ठीके दासकर यहां पर एक भाइन 10 कड़ी है तो यहां पर कितना है मेरे टौटल पचास पाट था ना पचास गुना दस तो कितना हो गया पांसो कड़ी पांसो कड़ी मतलब पांच चेन याद रखना पांच चेन मेरा हो गया पांच चेन यहां से यहां से यहां तर पांच चेन यहां से यहां तर पांच चेन यहां से यहां तर पांच चेन यहां से यहां तर दस चे फेरो गुलिः केहलाता ठीक है ? पचास जिरो गुनिया केहलाता अगर उपर वाला श्रीप लाइन यह रहता तो आपको यह 50-0 गुनिया कहलाता, अगर कोई-कोई कहा रहा है, कि अगर यहां से यहां तक 50 chain हो रहा है, फिर यहां से यहां, ठीक है, यहां से यहां 5 chain, यहां से यहां 5 chain, यांने 10 chain, तो यहां मतलब 50 और 50 और 100, 100 बटा 0 कहाई नहीं बोल रहे हैं, नहीं बोलेंगे भाई, ठीक है, एक देखते हैं ये वाला पाट नीचे वाला पाट सेम टाइप का है ठीक है यहां पर 0 है तो यहां 5 10 15 25 यानि कितना मेरा पाट है यहां पर 25 पाट है क्या एक दो तीन मतलब 5 एक दो तीन चार पांच यानि 5 खंड इस भी किया गया है पांच खंड इस में किया गया है फांच घंड में एक खंड में सम dinero दिए को , मेरा जा सब्सक्राइबeze पान्सो कड़ी हो गया तो मेरा हैं क्या 25 पाड है ना पाड या फिर 25 लाइन भी बोल सकते हैं आप लोगों को अगर दिख रहा होगा तो δेख सकते हैं तो दिखिए ये जो लाइन आपको दिख रहा है यहां पर 0 है तो यहां पहला कंड दुसरा कंड तरीसरा चोता पिए पह लाभी मेने यहां पर इसको दर्साया है और कि या और पाचो खंड में पहला इसमें भी खीचा गया है ठीक है तो 5, 10, 15, 20, 25 तो कितना हो गया 25 तो 25 लाइन हो गया या फिर 25 खंड भी बोल सकते हैं या 25 पार्ट भी क्या सकते हैं ठीक है तो 25 हो गया इस लाइन में तो एक इंच में 500 कड़ी होता है वो कहां से होता है मैंने आपको इस जगा पर बता दिया था एक इंच में 500 कड़ी तो 16 इंच बराबर 80 जरी एक इंच बराबर 5 चेन एक इंच बराबर 500 कड़ी होता है ठीक है और उपर वाला पार्ट को मैंने बताया 50 एक इंच बराबर 500 कड़ी होता है तो 50 पार्ट बराबर 500 कड़ी तो एक पार्ट यानि एक लाइन बराबर इससे हम इसको डिवाइड कर दे हो गया तो फ नहीं है 25 लाइन खिचाल घजाओ यानि 5 खंड गया तो फ़स्ट हो गया तो प्हसने फाटीस पाड बराबर 500 कडी हो गया है तो एक लाइन एक लाइन कीव यह यह लाइन कितना गतरा होगा पांस सवच्ट की-स ब्वाटा तये संपिके 20 एक लाइन बराबर 20 कड़ी का हो गया कितना कड़ी एक लाइन मेरा 20 कड़ी का हो गया ठीक है यहां से हैं यह 20 40 60 80 100 100 यहां से हैं 100 200 300 400 500 500 मतलब कई जरी माथ जरी हो znरी हिर यहां से पांच चेन यहां से पांच जरी ठीक है तो नीचे मतलब देख रहे हैं जहां पर 25 किया गया है अगर यह बला रहता और यह वबला नहीं रहता तो इसको क्या कहेंगे तो इसको 25-50 का गुनिया कहते हैं समझ में आ गया 25-50 का गुनिया है यह कौन से गुनिया है 25-50 का गुनिया है ठीक है अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो वीडियो को आप फिर से देखिए अगर नहीं समझ मा रहा है तो हमें कमेंट कीजिए मैं फिर से वीडियो बनाने की कोशिस करूँगा अब मुझे उमीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट से सब्सक्राइब जरू कर देना धन्यवाद दुसरा दिन में इसी कड़ी से नक्से को नाप करके बताऊंगा कित करना कड़ी हो रहा है और आप लोगों को भी बताना है जूम करके दिखाऊंगा आप लोग बता सकते हैं मैं उमीद करूंगा तो देन्यवाद